हेलो मेरी प्यारी फैमिली स्वागा खे आप लोग का पमी राजा फुर्सत के पल व्लॉग में और कैसे हैं आप लोग मुझे पूरी उमीद है आप लोग स्वस्थ होंगे खुश होंगे मस्थ होंगे तो देखिए मैं अभी तयार हूँ पार्टी में जाने के लिए जी हाँ आज एक नहीं तीन तीन जगह हम लोग का पाटी है तो शाम में मा पपा देवरानी राजबीर सभी निकल चुके है वो लोग दो जगह जाएंगे और एक जगह मैं और पती देव अभी जा रहे हैं जहारी रिशेप्शन है और सभी हमारे फैमिली फ्रेंड है दो जगह और एक जगह और हम लोग के फैमिली फ्रेंड है वहाँ पे ग्री परवेश है तो चलिए आप लोग मेरे साथ चलिए रिसेप्शन पार्टी में आप लोग को बहुत अच्छा लएगा और व्लॉग पूरा देखिएगा और हाँ जो नए है वो प्लीज चैनल को आउज है ग्रीन कलर का जूंका है कैसा लग रहा है आप लोग बताईएगा तो हम लोग पहुंच चुके हैं पार्टी में यह पार्टी हमारे घर से काफी नजदीक ही है हम लोग बाइक से ही आये हैं गाड़ी से मापापा लोग गए हुए हैं देखिए यह है चाचा जी इन ही कहा हम लोग आए हैं रिसेप्शन पार्टी में और अभी देखिए चाची जी भी आ रही है और बहुत खुश हो रही है हम लोग को देखके और बोल रही है कितनी लेट से आई बहुत अच्छा लगा कि आई और देखिए कितना प्यार से मि जले लगा रही हैं मिल रही हैं लोगों से चलिए अब दुल्हा दुल्हन से भी मिल लेते हैं और देखिए कितनी प्यारी दुल्हन है नीटा लगा दुल्हन है झाल झाल क्या नाम है अपका? Komal आपके यूटूब चैनल झहते हैं थांक्यू यूटूबर? यूटूबर चैनल झाल झाल दो कि वा करल कि हो टुड़ कि अराथ निम्गाव निम्गोत मंगाल कि अराथ निम्गोत मंगाल बाटि में खाने को तो बहूत कुछ है पर चाची handout की मतन जरूर कहना हम लोग कम notan खाके देखो कितना टेस्टी बनता है और मैं आपको सच में बता रही हूं मैं चावल खा रही हूं और सच में मटन बहुत ही टेस्टी बना है बहुत अच्छा लग रहा है खाने में सब लोग हाई कर लीजिए और देखिए राजबिर भी आ गया है इस पार्टी में मा, पपा, देवरानी सभी आ गया है मेरा बेटा भी आ गया है पर वो तो आएगा नहीं सामने कैमरा के सामने आएगा नहीं वो तो देखिए मा, पपा, देवरानी, राजबिर सभी आ गया है बहुत अच्छा लग रहा है सबने जोइन कर लिया है हमें दूसरी जगा पार्टी से यहां आ गये हैं ये लोग इस पार्टी में मुझे मेरी एक सब्सक्राइबर मिली है उनकी देखिए प्यारी सी क्यूट सी बेटी है मुझे नमस्ते कर रही है, हाइ कर रही है देखिए कितनी प्यारी है कर रही है देखिए ये दूलारी है ये भी मेरी सब्सक्राइबर है और देखिए इनकी गूद में छोटी सी प्यारी सी बेटी है बहुत ही प्यारी है, बहुत खिलाया है मैंने इसको देखिए चाचा जी का बड़ा सा गार्डन है उसमें जूला भी लगा हुआ है सभी बच्चे पार्टी में आये हैं और जूला भी जूल रहे हैं और देखिए हमारा राजबीर भी जूल रहा है और खूब खूश हो रहा है और देखिए शादी ब्याह में एक दुसरे से हम लोग मिलते हैं कितने खूश होते हैं, एक दुसरे के साथ समय बिताते हैं सच में हमारा जो फुर्सत का ये पल होता है बहुत ही आनन दायक होता है तो अब हम लोग घर जाएंगे लेकिन घर जाने से पहले चलिए मैं आपको नगारा दिखाती हूँ शादी ब्याह में ये लोग नगारा जरूर बजवाते हैं बहुत ही शूब माना जाता है तो मैंने चाची जी से पूछा है कि नगारा कहां पे बज़ेगा वहां मैं भी जा रही हूँ चलिए आप लोग को ले चलती हूँ तो अब हम लोग जा रहे हैं घर बहुत सारी अच्छी यादे लेकर सबसे मिलकर बहुत अच्छा लगा इनमें तो बहुत लोग ऐसे थे जिनसे मैं पहली बार मिली थी पर लगनी रहा था कि उनसे मैं पहली बार मिली हूँ, बहुत अच्छा लगा मुझे, कितने तो सस्क्राइबर थे, वो भी इतनी, क्या मैं बताओ, इतनी अच्छी तरह से मिल रहे थे, लगा था, कितनी दिनों से मुझे जान रहे हैं, तो सच में ये आज का जो मेरा फुरसत में चढ़ गया, ऐसा लग रहा था, कि वो कितने दिनों बाद हम लोग से मिल रहा है, देखी, कितना खुश हो रहा है बड़े पापा को देखके, तो आज का मेरा स्पेशल मुमेंट यही है, राजवीर का अपनी बड़ी मम्मी और बड़े पापा से प्यार,